Hello friends, welcome to civil ki goli YouTube channel. तो यहाँ पर आप लोगों के लिए इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड जो है EIL की तरफ से यहाँ पर वैकेंसियाँ निकल कर आई है, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर नवरत्न PSU यहाँ पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। तो बहुत ही बढ़िया अपॉर्चुनिटी आपको यहाँ पर मिलती है। यहाँ पर जो भी आपको सैलरी वगैरह एंड जो भी यहाँ पर बेनिफिट मिलेंगे सारे आपको यहाँ पर गवर्नमेंट की टर्म्स कंडीशन के हिसाब से बहुत ही बढ़िया स्तर के आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो वैकेंसी रहेगी ये यहाँ पर स्पेशल रिक्रूटमेंट ड्राइव है, जो कि S T, S C and O B C candidates के लिए यहाँ पर रहने वाली है, जिसमें यहाँ पर सिविल इंजीनियर्स के लिए आपको यहाँ पर भर्ती देखने को मिलेगी। साथ ही साथ यहाँ पर और भी कैटेगरी वालों के लिए यहाँ पर जो है वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पर देख लें EIL के बारे में आपको ये वैसे पता ही यहाँ पर होगा जो भी इंजीनियर्स हैं यहाँ पर। बाकी अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो यहाँ पर इन्होंने जो है कंपनी की जो प्रोफाइल है वो यहाँ पर दे रखी है। बाकी आप ये चीज़ यहाँ पर देख लें, कंपनी यहाँ पर 50 से भी ज़्यादा टाइम से यहाँ पर वर्क कर रही है, यानी कि यहाँ पर जो PSU है 50 से भी ज़्यादा ईयर से यहाँ पर जो है इनकी वर्किंग है और बहुत ही बड़ा इनका सेक्टर रहता है और बहुत ही बड़ा काम है। तो उसके हिसाब से आप लोगों के लिए काफ़ी जो है प्रॉफिटेबल यहाँ पर ये जॉब यहाँ पर रहने वाली है। तो बात करें यहाँ पर वैकेंसियों की, तो सबसे पहले यहाँ पर हम चलते हैं वैकेंसियों पर। तो पहली वैकेंसी यहाँ पर जो है सिविल इंजीनियर कंस्ट्रक्शन वालों के लिए यहाँ पर है, जिसके लिए टोटल 4 वैकेंसी यहाँ पर निकाली गई है। 9 वैकेंसी यहाँ पर जो है मैकेनिकल कंस्ट्रक्शन वालों के लिए है एंड 4 वैकेंसी यहाँ पर मैकेनिकल पाइपिंग वालों के लिए है। टोटल इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं 17 वैकेंसी यहाँ पर रहेगी, जिसमें से 6 SC, 5 ST and 6 vacancy OBC के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर इन्होंने नोटिफिकेशन में कुछ यहाँ पर लिंक दे रखे हैं। आप स्पेशल जो यहाँ पर से कोई भी आपकी जो क्यूरी है वो आप देखना चाहे तो आप इसके थ्रू वहाँ पर जा सकते हैं। हालांकि इनके बारे में आगे हम यहाँ पर बात करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो इन्होंने डिटेल यहाँ पर दे रखी है, इसके बारे में यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। तो अपनी जो वैकेंसी थी यहाँ पर सिविल कंस्ट्रक्शन इंजीनियर्स की, उसके लिए जो है मैक्सिमम जो एज है, अपर एज लिमिट, वो यहाँ पर 28 ईयर की यहाँ पर रहनी चाहिए। परसेंटेज यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो आपके पास बीई बीटेक यहाँ पर होनी चाहिए civil engineering से, तो आप इसमें यहाँ पर एलिजिबल हैं। इसके लिए आपके पास मिनिमम 65% मार्क यहाँ पर होने चाहिए। एक्सपीरियंस यहाँ पर मात्र 1 ईयर का यहाँ पर मांगा गया है, जो कि लगभग आजकल लगभग सभी कैंडिडेट्स के पास यहाँ पर होगा ही, उन्होंने यहाँ पर जो है वर्किंग की होगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो रिलेवेंट फील्ड है उनसे संबंधित एंड यहाँ पर जो जो कैटेगरी इन्होंने दे रखी है इसमें आपने वर्क किया है तो आप इसमें ज़रूर से अप्लाई करें। जैसे कि आप यहाँ पर डिटेल में देख सकते हैं, कॉन्ट्रैक्ट मैनेजमेंट का हो गया, power plants, nuclear power plant जैसे PSU में आपने वर्किंग की है, मात्र एक साल का एक्सपीरियंस यहाँ पर ये लोग मांग रहे हैं, तो इसके हिसाब से आप यहाँ पर अप्लाई करें। तो यहाँ पर तीनों ही जो कैटेगरी है, mechanical construction and mechanical piping, तो इनके लिए भी मैक्सिमम एज वही 28 ईयर की यहाँ पर रखी गई है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास जो यही रिलेवेंट फील्ड है उससे आपके पास बीई बीटेक यहाँ पर होना चाहिए sixty percent sixty five percent mark के साथ, तो आप इसमें यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। बाकी यहाँ पर एक्सपीरियंस वही 1 ईयर का यहाँ पर जो है मांगा गया है, तो वो आपके पास होना चाहिए, तो आप इसमें एलिजिबल रहेंगे अप्लाई करने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी यहाँ पर एज वगैरह है उसमें कुछ रिलैक्सेशन भी आपको यहाँ पर मिलेंगे। साथ ही साथ वो यहाँ पर काउंट किए जाएंगे, उनकी कट ऑफ डेट यहाँ पर दे रखी है, तो इसके हिसाब से आप जो है अपनी काउंट कर लें। साथ ही साथ सीजीपीए वाले जो लोग हैं जिनकी परसेंटेज के मतलब जिनको परसेंटेज के अलावा कुछ यहाँ पर जो सीजीपीए वगैरह रहती है, जो भी इस कैटेगरी के इंस्टीट्यूट से जिन्होंने अपनी डिग्री वगैरह कंप्लीट की है, तो वो भी अपना स्केल जो है इस हिसाब से यहाँ पर काउंट करके और जो परसेंटेज इन्होंने दे रखी है वो यहाँ पर मैच कर सकते हैं अप्लाई करने से पहले। तो आगे यहाँ पर बात करें तो इसके लिए जो पे स्केल रहेगा वो यहाँ पर आप देख सकते हैं साठ हज़ार से लेके एक लाख अस्सी हज़ार तक, जो कि अप्रोक्सीमेट आपका ईयरली सीटीसी होता है 18.67 लाख रुपए का बहुत ही बढ़िया सीटीसी आपको मिलेगा। साथ ही साथ गवर्नमेंट की जो कवरेज यहाँ पर जो पोस्ट रिटायरमेंट स्कीम होती है उसका बेनिफिट तो आप कुल मिला के यहाँ पर देख सकते हैं। जॉब के बाद भी एक तरीके से आपकी जो है परमानेंट एक तरीके से गवर्नमेंट जॉब वाले पूरे बेनिफिट आपको यहाँ पर मिलेंगे, तो उनकी डिटेल्स यहाँ पर जो है दी गई है। अपर एज में जो यहाँ पर रिलैक्सेशन मिलते हैं उनमें जो डिस्काउंट्स वगैरह रहते हैं उनकी डिटेल यहाँ पर है, वो चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं जो भी गवर्नमेंट के टर्म्स कंडीशन के हिसाब से यहाँ पर रहती है। आगे बात करें यहाँ पर पहले से पोस्टिंग कौन सी रहेगी उसके लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर head office Delhi, Gurgaon and यहाँ पर जो भी चेन्नई, वडोदरा, कोलकाता ब्रांच, मुंबई में जो ऑफिस है वहाँ पर आपको जो है ज्वाइनिंग यहाँ पर दी जाएगी, तो उसके हिसाब से भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। मोड ऑफ सिलेक्शन की यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर डायरेक्ट जो भी कैंडिडेट यहाँ पर शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन एंड यहाँ पर जो भी एक्सपीरियंस आदि है उनके बेसिस पर, तो यहाँ पर इंटरव्यू होगा जो कि या तो ऑनलाइन आपका रहेगा या फिर ऑफलाइन ये अपने ऑफिस पर भी बुला सकते हैं, तो वो डिटेल आपको बाद में मिल जाएगी, तो उसके हिसाब से जो है आप अपनी तैयारी यहाँ पर रखें। अप्लाई करने के लिए आपको इनकी ऑफिशियल जो Website है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप डायरेक्ट जो है ये लिंक जो आपको यहाँ पर दिख रहा है इस पर जाकर आप सीधा अप्लाई यहाँ पर कर सकते हैं। बेसिक्स यहाँ पर जो डिटेल्स रहती है, कैसे कैसे आपको फोटो वगैरह अपलोड करनी है, सर्टिफिकेट वगैरह सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दे रखा है। इनके हिसाब से अपने डॉक्यूमेंट्स आप इकट्ठे कर लें और अप्लाई यहाँ पर कर दें। बाकी अप्लाई करने के बाद आपको जो है किसी तरह का कोई भी हार्ड कॉपी इनको यहाँ पर नहीं भेजनी है, लेकिन फ्यूचर रेफरेंस के लिए अगर यहाँ पर इंटरव्यू के लिए आपको बुलाते हैं तो उसमें वो एप्लीकेशन काम आएगी, तो उसके लिए आप जो है प्रिंट आउट निकाल कर रख लें, सेल्फ अटेस्टेड कॉपी, साथ ही साथ सभी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो आदि हैं उन सभी को आप रेडी रखें। यहाँ पर अगर ऑनलाइन इंटरव्यू होता है या फिर ऑफलाइन यहाँ पर वहाँ बुलाकर अगर होता है तो दोनों ही कंडीशन में आपके डॉक्यूमेंट्स काम आएंगे, तो सभी को जो है आप यहाँ पर रेडी रखें एक बार सभी के प्रिंट आउट वगैरह यहाँ पर सारे निकाल कर। और लास्ट डेट यहाँ पर जो है अप्लाई करने के लिए वो यहाँ पर बाईस ग्यारह दो हज़ार तेईस रहेगी, तो इससे पहले पहले आपको यहाँ पर अप्लाई करना है, तो वो चीज़ भी आप स्पेशली तौर पर यहाँ पर जो है ध्यान रखें। बाकी जो भी इंटरव्यू वगैरह की आदि की सूचना होगी वो आपको ईमेल के द्वारा यहाँ पर दी जाएगी। तो ये बेसिक सी चीज़ होती है कि आपको अप्लाई करते टाइम पे मोबाइल नंबर, मेल आईडी आदि जो है अच्छे से आपको यूज करने, ताकि फ्यूचर में जो भी कम्युनिकेशन हो उसमें किसी तरह की कोई भी जो है प्रॉब्लम आपको ना आए। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं।
तो यहाँ पर जो वही बेसिक सी गाइडलाइन यहाँ पर टर्म्स कंडीशन वही जैसे कि मैंने आपको बताई कि यहाँ पर आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट आपको सारे यहाँ पर रखने होंगे इंटरव्यू के टाइम पे। साथ ही साथ यहाँ पर जो जो डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर कैरी करने हैं उन सभी की यहाँ पर लिस्ट यहाँ पर दी गई है। बाकी आप भी अपने हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं। अगर आप एक्सपीरियंस वाले हैं तो आपको जाहिर सी बात है आपको पुरानी जो आपकी जॉब है उससे संबंधित जो भी एक्सपीरियंस का लेटर होता है, सैलरी स्लिप आपकी होती है, ऐसे ही चीज़ें जो है आपको यहाँ पर सबमिट करनी होती है। जो वो चीज़ें आप यहाँ पर जो है संभाल कर सारी की सारी रेडी करके रखें अप्लाई करने से पहले, और वो चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आगे यहाँ पर एक बार आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके फिर से एक बार जो है टर्म्स कंडीशन की जो बेसिक सी गाइडलाइन है इनको अच्छी तरह से और देख लेना, ताकि आपको जो है किसी तरह की कोई भी मिस्टेक यहाँ पर ना हो और आप जो है आराम से इसको दे पाएँ। बाकी यहाँ पर इंटरव्यू का जो है हालांकि अभी इन्होंने फिक्स किया नहीं है, या तो यहाँ पर ये ऑनलाइन इंटरव्यू लेंगे या फिर आपको बुलाएंगे। हालांकि इन्होंने ये भी यहाँ पर बता रखा है कि अगर आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है तो उसके लिए इनकी जो भी गाइडलाइन है उसके हिसाब से जो है आपको रेल फेयर आपको यहाँ पर दिया जाएगा, तो उसके लिए भी आपको कोई चिंता करने की बात यहाँ पर नहीं है। बाकी जो भी बेसिक सी टर्म्स कंडीशन आदि है उसके लिए जो है आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लें। बाकी कोई भी आपकी क्यूरी है तो उसके लिए जो है आप हमें कमेंट यहाँ पर कर सकते पूछ सकते हैं, या फिर हमारे टेलीग्राम चैनल से भी आप जुड़े रहें, वहाँ पर भी जो है टाइम से टाइम अपडेट्स आपको मिलती रहती है। तो ठीक है फ्रेंड्स, बाकी इसी तरह से न्यू जॉब अपडेट एंड वैकेंसियों के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को एंड बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।